नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के साप्ताहिक रोजगार समाचार में। आज के साप्ताहिक रोजगार समाचार में हम बात करेंगे S E R, N H P C, AIIMS, N W R, S G P G I M S की। यहाँ टोटल पदों की संख्या 5321 है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं railway recruitment cell south eastern railway Kolkata की। इसके पोस्ट का नाम अप्रेंटिस है। यहाँ टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 1785 पद पर है। इसकी शैक्षणिक योग्यता मैट्रिकुलेशन विद 50% मार्क्स और ITI pass in relevant trade है। वहीं इसके हम उम्र सीमा की यदि बात करें तो 15 से 24 वर्ष इसकी उम्र सीमा होनी चाहिए। इसके आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो एससी या एसटी या फीमेल या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे। वहीं अन्य कैटेगरी के लिए 100 रुपये आवेदन शुल्क लगने हैं। इसकी अंतिम तारीख 2 फरवरी 2023 है। ये सभी जानकारी संक्षिप्त थी। विस्तृत जानकारी के लिए आप www.rrcser.co.in पर जा सकते हैं। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे national hydro electric power corporation limited की। इसके पोस्ट का नाम ट्रेनी इंजीनियर, ट्रेनी ऑफिसर है। यहाँ टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 401 पोस्ट पर है। वहीं इसके डिसिप्लिन की बात करें तो civil, electrical, mechanical engineering, finance, HR और लॉ है। इसकी शैक्षणिक योग्यता बीई या बीटेक या बीएससी या पीजी या सीए या आईसीडब्ल्यूए या सीएमए या एमबीए या एलएलबी विद 60% मार्क्स होने चाहिए। वहीं इसके उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो इसमें अधिकतम उम्र सीमा 30 वर्ष है। इसके आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो एससी या एसटी या पीएच या एक्स सर्विस मैन के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे। वहीं अनरिजर्व ईडब्ल्यूएस या ओबीसी के लिए दो सौ पंचानवे रुपये आवेदन शुल्क लगेंगे। इसकी अंतिम तारीख 25 जनवरी 2023 है। ऑफिशियल वेबसाइट www.nhpcindia.com पे आप विजिट कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर हम बात करेंगे all India institute of medical sciences Bhubaneswar की। इसके पोस्ट का नाम सीनियर रेसिडेंट है। वहीं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 88 पोस्ट पर है। इसके शैक्षणिक योग्यता की यदि हम बात करें तो एमबीबीएस विथ एमडी या एमएस या डीएनबी या बीडीएस इन रेलेवेंट डिसिप्लिन होना जरूरी है। वहीं इसके उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो इसमें अधिकतम उम्र सीमा 45 वर्ष होने चाहिए। यदि हम आवेदन शुल्क की बात करें तो जनरल या ओबीसी के लिए 1500 रुपये, वहीं एससी या एसटी या ईडब्ल्यूएस के लिए 1200 रुपये, वहीं पीडब्ल्यूबीडी के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे। साथ ही साथ ट्रांजैक्शन चार्जेस एक्स्ट्रा लगेंगे। इसकी अंतिम तारीख की यदि हम बात करें तो 14 जनवरी 2023 इसकी अंतिम तारीख है। ऑफिशियल वेबसाइट AIIMS Bhubaneswar dot N I C dot in पर आप विजिट कर सकते हैं। चौथे नंबर पर हम बात करेंगे railway recruitment cell north western railway Jaipur की। इसके पोस्ट का नाम अप्रेंटिस है। इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 2026 पोस्टों पर है। वहीं इसके शैक्षणिक योग्यता की यदि हम बात करें तो matric pass with 50% marks और आईटीआई इन रेलेवेंट ट्रेड होना चाहिए। यदि इसके उम्र सीमा की हम बात करें तो 15 से 24 वर्ष इसकी उम्र सीमा है। आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो एससी या एसटी या पीएच या फीमेल के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे। वहीं अन्य कैटेगरी के लिए 100 रुपये आवेदन शुल्क लगने हैं। इसकी अंतिम तारीख 10 फरवरी 2023 है।
इसके ऑफिशियल वेबसाइट www.rrcjaipur.in पर विजिट कर सकते हैं। पाँचवें नंबर पर हम बात करेंगे Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences Lucknow की। इसके पोस्ट का नाम नर्सिंग ऑफिसर है। यहाँ टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 905 पोस्ट पर है। इसके शैक्षणिक योग्यता की यदि हम बात करें तो डिप्लोमा या डिग्री इन नर्सिंग और GNM with two years experience होना चाहिए। वहीं इसके उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो 18 से 40 वर्ष इसकी उम्र सीमा होनी चाहिए। इसके आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो अनरिजर्व्ड ईडब्ल्यूएस या ओबीसी के लिए हज़ार रुपये, वहीं एससी या एसटी के लिए छः सौ रुपये और एक्स्ट्रा में जीएसटी चार्ज लगेंगे। इसकी अंतिम तारीख 25 जनवरी 2023 है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट sgpgims.org.in पर आप विजिट कर सकते हैं। छठे नंबर पर हम बात करेंगे All India Institute of Medical Sciences Deoghar की। इसके पोस्ट का नाम professor, additional professor, associate professor और असिस्टेंट प्रोफेसर है। इसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 75 पोस्ट पर हैं। वहीं इसके शैक्षणिक योग्यता की यदि हम बात करें तो पीजी या एमडी या एमएस या एमसीएच या डीएम या एमडीएस या पीएचडी इन रेलेवेंट डिसिप्लिन और तीन से चौदह सालों का वर्क एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। वहीं इसके उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो अंठावन वर्ष इसकी अधिकतम उम्र सीमा होगी। आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो अनरिजर्व्ड और ओबीसी कैटेगरी के लिए तीन हज़ार रुपये, वहीं एसटी, एससी, ईडब्ल्यूएस या फीमेल या पीडब्ल्यूडी के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं लगेंगे। इसकी अंतिम तारीख 15 फरवरी 2023 है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट AIIMS Deoghar dot E D U dot in पर आप विजिट कर सकते हैं। सातवें नंबर पर हम बात करते हैं Konkan railway corporation limited, ministry of railway की। इसके पोस्ट का नाम assistant project engineer, project engineer, senior technical assistant, junior technical assistant है। यहाँ टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज इकतालीस पोस्ट पर हैं। वहीं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की यदि हम बात करें तो bachelor degree in civil engineering with three to six years experience होने चाहिए। वहीं इसके उम्र सीमा की यदि हम बात करें तो इसमें अधिकतम उम्र सीमा 45 वर्ष होंगे। आवेदन शुल्क की यदि हम बात करें तो यहाँ कोई आवेदन शुल्क नहीं लगने हैं। वहीं इसके इंटरव्यू डेट की यदि हम बात करें तो 19, 20, 23, 24 और 30 जनवरी 2023 निर्धारित की गई है। इसके ऑफिशियल वेबसाइट Konkan railway dot com है, यहाँ आप विजिट कर सकते हैं। आज के साप्ताहिक रोजगार समाचार में इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।